आप किसी भी बैंक के बैंक अकाउंट से उसकी बैंक की पूरी डिटेल्स निकाल सकते हैं और उसके बैंक का statement भी निकाल सकते हैं। यदि आप भी अपने परिवार के किसी भी सदस्य या फिर आप अपने स्वयं के bank account ka statement निकालना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना होगा और प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद में आपको क्या-क्या महत्वपूर्ण सेटिंग करना है, उस सेटिंग के बाद ही आप किसी भी बैंक का statement निकाल पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप सर्च करेंगे ऑल बैंक पासबुक, स्पेलिंग यहाँ पर दिया हुआ है, इसी प्रकार से आप टाइप करके सर्च करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। इस एप्लीकेशन को यहाँ से इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करके आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर अलाउ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद में इसका होम पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर कई सारे बैंक दिए हुए हैं, तो सबसे पहले अपना बैंक सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में फ्रेंड्स, आपने जिस मोबाइल फ़ोन में ये ऐप इंस्टॉल किया है उसमें कौन सा मोबाइल नंबर है, उस मोबाइल नंबर पर जितने भी account number हैं उन सभी account number ki details इस ऐप में ऑटोमेटिक ही आ जाएगी। इसके बाद में फ्रेंड्स, बैंक के नाम के नीचे आपको account number के लास्ट तीन डिजिट दिखाई दे रहे होंगे, उस पर आप क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करके आप अपने bank account ka statement निकाल सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप किसी भी ट्रांजैक्शन पर क्लिक करेंगे तो उस ट्रांजैक्शन की डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी। इसके बाद में फ्रेंड्स, यदि आप अपना bank account का टोटल बैलेंस देखना चाहते हैं तो आप इस दिए गए मोबाइल नंबर पर मिस कॉल करेंगे। मिस कॉल करने के बाद में आप जिस रजिस्टर मोबाइल नंबर से मिस कॉल करेंगे उस पर मैसेज आएगा, तो आपका बैलेंस वहाँ पर दिखा दिया जाएगा। इसके बाद में फ्रेंड्स, आप यदि केवल एसएमएस के द्वारा अपना अकाउंट का बैलेंस देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर से एक एसएमएस भेजना होगा। उसके बाद में आपके पास में मैसेज में बैलेंस शो हो जाएगा। केवल एक महीने का statement निकालना चाहते हैं तो आप जिस account number ka statement निकालना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस प्रकार से आप अपने परिवार के किसी भी सदस्य का अकाउंट का statement निकाल सकते हैं। Thank you for watching my video. Video पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।